जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Atul Tech Bazaar में। Narzo 60 5G device दोस्तों हमारे पास में, और इसमें पहले भी Realme UI 5.0 Android 14 trial version का हमने फुल रिव्यू वीडियो बनाया था। और यहाँ पे दोस्तों रिसेंटली Narzo 60 5G device में एक अपडेट पोस्ट किया गया है, जो कि यहाँ पे 1.12 GB का ह्यूज अपडेट है। और एक्चुअल में दोस्तों ये Open Beta Update है। इस अपडेट के रिगार्डिंग सारी डिटेल रिव्यू आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। दोस्तों चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो अपडेट दोस्तों फिलहाल हमने यहाँ पे कर लिया है। और अबाउट सेक्शन में अगर हम जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली अब मेंशन है बीटा वर्जन। पहले यहाँ पे ट्रायल वर्जन मेंशन था Realme UI 5.0 का, एंड एंड्रॉयड वर्जन में अगर हम जाके देखें तो लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट फिफ्थ दिसंबर का मिल जाता है। के अंदर अगर एंट्री करें तो आप देख सकते हो लेटेस्ट वर्जन हमने यहाँ पे कर लिया है। लेकिन दोस्तों Realme UI और जो वर्जन है उसके बीच का ये बड़ा सा गैप बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है। अगर यहाँ पे Realme UI 5.0 का लोगो रहता तो काफ़ी बढ़िया और काफ़ी अट्रैक्टिव लगता। बाय the way अगर अंदर जाके हम देखें अबाउट वर्जन में तो आपको यहाँ पे कुछ भी नया नहीं मिलेगा। जो आपको ट्रायल वर्जन में मिलता था सेम टू सेम यहाँ पे वैसा ही beta version open beta version में दिया गया है। सारे सारे जो फीचर्स हैं ये आपको सेम वैसे ही मिलते हैं, बट कुछ इसमें नया ऐड किया गया है या फिर कोई मिसिंग फीचर थे जो कि मिलते हैं या नहीं, सारी कुछ जानकारी आपको हम यहाँ पे बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों नोटिफिकेशन पैनल आप देख सकते हो यार, Realme 5.0 या फिर OxygenOS 14, ColorOS 14 में मज़ा इसलिए नहीं आता क्योंकि सेम वैसा ही देखने को मिलता है। थोड़ा बहुत नोटिफिकेशन पैनल को यहाँ पे जरूर से चेंजेस किया जाना था। वैसे दोस्तों अपडेट के बाद एक बार मोबाइल को रीबूट जरूर से कर लीजिएगा। उसके बाद आप देख सकते हो जो एनिमेशन है वो काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलेंगे। इवन दोस्तों जो मोबाइल की फ्लुएंसी है, जो टच है वो काफ़ी बढ़िया और स्मूथली वर्क करने लगेगा, काफ़ी फास्ट मोबाइल हो जाएगा। Realme 5.0 में लॉक स्क्रीन डिजिटल क्लॉक का जो फॉन्ट है अब आपको यहाँ पे काफ़ी बोल्ड देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। इसके अलावा बहुत से यूजर्स ने पूछा था कि आप कौन सा फॉन्ट यूज़ कर रहे हो। Realme Sense नाम का फॉन्ट फॉन्ट जो है वॉलपेपर एंड स्टाइल में आपको मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। कुछ इस तरह से ये फॉन्ट दिखता है। इसे आप स्टॉक फॉन्ट यहाँ पे वॉलपेपर एंड स्टाइल सेक्शन में Realme Sense में जाके इनेबल कर सकते हो। Realme UI 5.0 trial version में जो AnTuTu benchmark score मिला तो वो 4,16,000 के आसपास था। और इस अपडेट के बाद यानी कि बीटा Open Beta Update के बाद AnTuTu benchmark score 4,35,000 के आसपास मिलता है। AnTuTu benchmark score काफ़ी बढ़िया मिलता है। हो सकता है स्टेबल अपडेट आने तक और भी अच्छा AnTuTu benchmark score मिले। यहाँ पे दोस्तों अगर आप होम स्क्रीन में लॉन्ग प्रेस करते हो तो टॉप लेफ्ट में आपको प्लस का आइकॉन सेल्फ वाला देखने को मिलेगा। इससे पहले वाले वर्जन में विजिट के अंदर ही सेल्फ का ऑप्शन था, बट यहाँ पे अब इसे अलग कर दिया गया है। और यहाँ पे एक ही विजेट ऐड किया गया है फ्री गेम्स वाला, वो भी यहाँ पे कुछ काम का नहीं है। यहाँ पे स्मार्ट साइड बार के अंदर रिसेंट फाइल और फाइल डॉक का फीचर ऐड किया गया है, इसके बारे में हम पहले ही बता चुके हैं। स्क्रीनशॉट वगैरह आप इस तरह से लेते हो तो कोई भी रिसेंट डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे पुटअप कर सकते हो और इसे शेयर कर सकते हो। और अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो इस तरह से आपको डायनामिक डॉट वाला फीचर देखने को मिलेगा, जो कि ColorOS 14 का फीचर है। एंड यहाँ पे अगर आप टाइमर भी क्लॉक पे स्टार्ट करते हो तो भी यहाँ पे डायनामिक डॉट वाला फीचर मिलेगा। इवन दोस्तों यहाँ पे अगर Realme share से आप कुछ शेयर कर रहे हो, रिसीव कर रहे हो, तो यहाँ पे रिसीव और डिनाइन का ऑप्शन अब नीचे आपको देखने को मिलेगा। और जैसे ही आप यहाँ पे रिसीव करते हो ये भी आपको डायनामिक डॉट के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। यहीं पर आपको सारी डिटेलिंग मिल जाएगी कितने परसेंट यहाँ पे रिसीव हो रहा है नहीं। पहले यहाँ पे नॉर्मल सा देखने को मिलता था, बट यहाँ पे अभी काफ़ी अच्छा डायनामिक डॉट वाला फीचर देखने को मिलता है। यहाँ पे दोस्तों बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग का जो ऑप्शन है यूट्यूब वीडियो में पहले भी मिलता था, अभी भी मिलता है, बट यहाँ पे बहुत से यूज़र्स बोल रहे हैं कि यहाँ पे PIP mode वाला जो फीचर है यूट्यूब का, ये Realme UI 5.0 का फीचर है। बट आपको बता दूँ ये Realme UI 5.0 का फीचर नहीं है, यूट्यूब प्रीमियम का फीचर है। और यूट्यूब प्रीमियम जो है वो अभी यहाँ पे फ्री कर दिया गया है, मतलब आप कोई भी मोबाइल में ये फीचर अलाउ कर सकते हो, आप यूट्यूब ऐप को अपडेट कर लो बस। यहाँ पे फ़ोटोज़ ऐप में क्रिएट के अंदर गिफ्ट फाइल वाला ऑप्शन मिलता है, जो कि हम पहले ही बात कर चुके हैं इसके बारे में। बट यहाँ पे दोस्तों इमेज एक्सट्रैक्ट वाला जो यूज़फुल फीचर है, जो कि वन प्लस और ColorOS 14 डिवाइस में दिया गया है, बट यहाँ पे अभी तक नहीं प्रोवाइड किया गया है। तो सिस्टम ऐप के बारे में बात करें तो जैसे यहाँ पे गेम्स है, इसमें 5.6 वाला लेटेस्ट वर्जन प्रोवाइड किया गया है, छोटे मोटे ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे जो फ़ोन मैनेजर ऐप है इसमें भी छोटे मोटे ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिल सकते हैं। साथ में यहाँ पे थीम स्टोर का 9.8 वाला वर्जन ही मिलता है। एंड देन यहाँ पे जो वेदर ऐप है इसमें भी छोटे मोटे चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। फाइल मैनेजर की यूआई पहले ही यहाँ पे हमने बताया था चेंज हो चुकी है। सबसे बड़ा चेंजेस यहाँ पे एओडी कस्टमाइजेशन में देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे कार ऑन फुटपुट नाम के तीन जो एओडी कस्टमाइजेशन ऐड किए गए थे, ये यहाँ पे काफ़ी बढ़िया लगते हैं। इवन दोस्तों यहाँ पे एक्वामार्फिक रिंगटोन ऐड कर दी गई थी एंड एक्वामार्फिक यहाँ पे नोटिफिकेशन रिंगटोन भी आपको देखने को मिलती है। ये नए वाले फीचर हैं क्योंकि Realme 5.0 में ऐड किए गए थे। अगर हम यहाँ पे कैमरे के बारे में बात करें तो छोटे मोटे यहाँ पे यूआई एडजस्टमेंट आपको देखने को मिल सकते हैं। नए फीचर तो नहीं, बट यूआई थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंजेस देखने को मिल सकता है। इंटरवल नाम का फीचर भी यहाँ पे ऐड किया गया है, जिसमें आपको कितने शॉर्ट्स और कितने यहाँ पे ड्यूरेशन में लेना है यहाँ पे सेट कर सकते हो। आप किस रेजोल्यूशन में वीडियो शूट कर रहे हो यहाँ पे आपको सारी डिटेल अब टॉप में दिखाई देगी ऊपर में। पहले ये अंदर चेक करना पड़ता था, बट आप यहाँ पे ऊपर ही देख सकते हो। वाटरमार्क में यहाँ पे आपको चेंजेस मिलेगा। ये सिंपल सा वाटरमार्क Realme 5.0 में ऐड किया गया है। अगर हम कंपेयर करें Realme 5.0 का वाटरमार्क तो यहाँ पे Realme 4.0 से ये काफ़ी अलग लगता है, काफ़ी सिंपल सा लगता है। पहले ही वाला वाटरमार्क दे दिया जाए तो बढ़िया रहेगा। कोई भी यहाँ पे फीचर एक्स्ट्रा नहीं मिलते, सारे के सारे जो फीचर्स आप देख सकते हो ओल्ड है। कैमरा जो Realme UI हमें ट्रायल वर्जन मिला था Realme 5.0 का, सेम वैसे ही बीटा वर्जन में भी वर्क करता है।
इस अपडेट के बाद बैटरी थोड़ी ज़्यादा ड्रेन हो सकती है, जैसे कि यहाँ पे हम फील कर रहे हैं, और यहाँ पे हीटअप भी थोड़ा सा हो रहा है मोबाइल। यहाँ पे मोबाइल को ज़रूर से एक बार रीबूट कर लीजिएगा अगर आप यहाँ पे वर्जन अपडेट करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग सकता है बैटरी ऑप्टिमाइजेशन में। एक नया ऑप्शन आपको नीचे हेल्प वाला सब सपोर्ट फीडबैक वाला देखने को मिलेगा, जिसमें आप अपना फीडबैक यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं, रियलमी साइट पे रिडायरेक्ट होगा। भाई ये था Narzo 60 5G डिवाइस में Open Beta Update, जो कि यहाँ पे ख़ास अपडेट नहीं बोल सकते, ज़्यादा से ज़्यादा जो फीचर है हमें पहले ही मिल चुके हैं। जिन नए फीचर्स की हम डिमांड कर रहे थे वो फीचर्स यहाँ पे नहीं दिए गए हैं। मे बी दोस्तों नेक्स्ट अपडेट में हो सकता है कि वो स्टेबल अपडेट हो जाए और काफ़ी सारे फीचर्स लेके आ जाए, बट शायद से इसकी उम्मीद यहाँ पे कम ही लगती है। जब ये अपडेट आएगा आपके साथ ज़रूर से हम शेयर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके रखिएगा, और भी इंपॉर्टेंट वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, एक बार चेकआउट जरूर से कर लीजिएगा। नीचे टेलीग्राम चैनल की लिंक है, ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों कोई डाउट कोई क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बोलते रहिए वंदे मातरम।